Welcome friends, इस वीडियो में हम Mission Aditya एंड सन के फॉर्मेशन, स्ट्रक्चर एंड कंपोजिशन के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, चंद्रयान और मंगलयान की सफलता के बाद भारतीय स्पेस एजेंसी इसरो अब सूर्य पर मिशन भेजने की तैयारी में है। इस मिशन का नाम Aditya L1 mission रखा गया है। दरअसल संस्कृत में सूर्य को आदित्य कहा जाता है। यह भारत का पहला solar mission होगा जो कि इसी साल जून जुलाई में लॉन्च किया जाएगा। इस मिशन को सतीश धवन स्पेस सेंटर में पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल से लॉन्च किया जाना है। यह इंडिया का पहला solar mission and second space based astronomy mission होगा। भारत का पहला space based astronomy mission AstroSat mission है जो कि 2015 में लॉन्च किया गया था। आइए जानते हैं क्या होते हैं एस्ट्रोनॉमी मिशन। दरअसल एस्ट्रोनॉमी मिशंस ऐसे मिशंस होते हैं जिनमें स्पेस में टेलीस्कोप्स का यूज़ किया जाता है यूनिवर्स को एक्सप्लोर करने के लिए। दोस्तों, Aditya mission originally Aditya one नाम से 2008 में लॉन्च किया गया था, जिसमें सिर्फ एक ही पेलोड था और इसका ऑब्जेक्टिव सोलर Corona को स्टडी करना था। परंतु 2016-17 के बजट में इस मिशन में 378 करोड़ इन्वेस्ट किए गए और इसे एक्सपांडेड ऑब्जेक्टिव के साथ में लॉन्च किया गया। अब इस मिशन में एक की जगह सात पेलोड और इसके ऑब्जेक्टिव ना सिर्फ सोलर Corona को स्टडी करना बल्कि सन के पूरे एटमॉस्फेयर की स्टडी करना, जिसमें Photosphere, Chromosphere एंड Corona शामिल है। अब इसका मुख्य ऑब्जेक्टिव सोलर Corona के अत्यधिक गर्म होने, Solar विंड्स की स्पीड बढ़ने तथा Coronal Mass Ejection से जुड़ी फिजिकल प्रोसेसेस को समझना है। प्लाज्मा और मैग्नेटिक फील्ड का एक्सप्लोजिव आउटबर्स्ट होना यानी कि लार्ज अमाउंट में रिलीज होना सन के एटमॉस्फेयर से, इसे हम Coronal Mass Ejection कहते हैं। इसके कारण radio and magnetic disturbances earth पे क्रिएट होते हैं। इसी वजह से coronal mass ejection and sun के एटमॉस्फेयर को समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस मिशन का ऑब्जेक्टिव Solar flares के कारण धरती के मौसम पर पड़ने वाले प्रभावों और इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन में पड़ने वाली बाधाओं का भी अध्ययन करना रहेगा। इनिशियली जब यह मिशन लॉन्च हुआ था 2008 में, तब इसका ऑब्जेक्टिव सैटेलाइट को 800 किलोमीटर के लो अर्थ ऑर्बिट में प्लेस करना था, परंतु अब इसका ऑब्जेक्टिव सैटेलाइट को हेलो ऑर्बिट में एल वन पॉइंट के पास में प्लेस करना है। एल वन पॉइंट जो है ये lagrangian point रहता है, ये अर्थ से 1.5 मिलियन किलोमीटर दूर स्थित है।
इस पोजीशन में सैटेलाइट को प्लेस करना काफ़ी एडवांटेजियस रहेगा। यहाँ से हम सन को कंटिन्यूसली ऑब्जर्व कर सकते हैं बिना किसी डिस्टर्बेंस के। तभी इस मिशन को रीनेम किया गया और आदित्य वन से Aditya l1 mission इसका नाम कर दिया गया। आइए जानते हैं क्या होते हैं Lagrange points. Lagrange points Italian astronomer and mathematician Joseph Louis Lagrange and Leonhard Euler ने डिस्कवर किए थे। दोस्तों, स्पेस में अगर हम कोई ऑब्जेक्ट रखें तो वो ऑब्जेक्ट सेलेस्टियल बॉडी के ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण या तो उससे अट्रैक्ट होगा या फिर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगने के कारण दूर कहीं स्पेस में चला जाएगा। परंतु स्पेस में कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो कि पार्किंग स्पॉट्स का काम करते हैं और ये पॉइंट्स स्टेबल होते हैं। इन्हें ही हम lagrange points कहते हैं। ये पॉइंट्स पर दो large masses, example sun and earth का combined gravitational pull perfectly balance हो जाता है और ऐसे पॉइंट पर ऑब्जेक्ट स्टेबल रहता है। इनमें से कुछ पॉइंट्स स्पेस में स्टेबल होते हैं और कुछ पॉइंट्स स्पेस में अनस्टेबल होते हैं। L one, L two, L three point ये स्पेस में अनस्टेबल होते हैं और इन्हें लियोनार्ड यूलर ने डिस्कवर किया है। L four and L five points space में स्टेबल होते हैं और इन्हें जोसेफ लुइस लैग्रेंज ने डिस्कवर किया है। स्टेबल पॉइंट में यदि कोई ऑब्जेक्ट या फिर सैटेलाइट lagrange point से थोड़ी दूर है तो उसका ऑर्बिट बदल जाएगा, परंतु इसमें ज़्यादा चेंज नहीं आएगा। और अनस्टेबल पॉइंट में यदि कोई ऑब्जेक्ट या फिर सैटेलाइट lagrange point से थोड़ी दूर है तो वह उस पॉइंट से दूर होती जाएगी। आइए जानते हैं Aditya l1 mission क्यों इतना महत्वपूर्ण है। यह मिशन ऐसा पहला मिशन होगा जो कि सेलेस्टियल बॉडीज़ का एक साथ X-ray, optical and UV spectral bands के थ्रू अध्ययन करेगा। सूर्य के वेदर और एटमॉस्फेयर का इम्पैक्ट पूरे solar system पे होता है, इसीलिए सूर्य की स्टडी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। पृथ्वी पर आने वाले तूफानों के बारे में जानने एवं उन्हें ट्रैक करने तथा उनके प्रभाव की भविष्यवाणी करने के लिए निरंतर सोलर इन्वेस्टिगेशंस की आवश्यकता है, इसीलिए सूर्य का अध्ययन किया जाना महत्वपूर्ण हो जाता है। solar system पर पड़ने वाले प्रभाव सैटेलाइट के ऑर्बिट्स तक को बदल सकते हैं या पृथ्वी पर इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन को बाधित कर सकते हैं या अन्य कोई गड़बड़ी भी पैदा कर सकते हैं। इसीलिए स्पेस एटमॉस्फेयर को समझने के लिए सौर घटनाओं का ज्ञान होना महत्वपूर्ण है। आइए जानते हैं Aditya l1 mission में यूज़ होने वाले payloads के बारे में। इस मिशन में टोटल सात payloads का यूज़ किया जाएगा।
payloads सैटेलाइट द्वारा ले जाए जाने वाले साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। एक सैटेलाइट में एक से ज़्यादा पेलोड हो सकते हैं और ये मल्टीपल पर्पस के लिए यूज़ किए जाते हैं। इस मिशन का सबसे इम्पोर्टेंट पेलोड है विजिबल एमिशन लाइन कोरोनाग्राफ। ये पेलोड सोलर Corona की स्टडी करेगा एंड कोरोनल मास इजेक्शंस के डायनामिक्स एंड ओरिजिन का पता लगाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पेलोड है सूट यानी सोलर अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप। ये पेलोड solar atmosphere की स्टडी करेगा, जिसमें Photosphere, chromosphere and corona include है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पेलोड है एस्पेक्स। एस्पेक्स होता है Aditya solar wind particle experiment. ये पेलोड Solar Wind के वेरिएशन एंड प्रॉपर्टीज़ की स्टडी करेगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पेलोड है solar low energy x-ray spectrometer. ये पेलोड सोलर Corona के हीटिंग मैकेनिज्म की स्टडी करेगा। नेक्स्ट पेलोड है Helios high energy L one orbiting x-ray spectrometer. ये पेलोड सोलर Corona के डायनामिक इवेंट्स की स्टडी करेगा। नेक्स्ट पेलोड है PAPA plasma analyser package for Aditya. ये पेलोड Solar Wind के कंपोजिशन एंड एनर्जी डिस्ट्रीब्यूशन की स्टडी करेगा। नेक्स्ट पेलोड है advance triaxial high resolution digital magnetometers. ये इंटरप्लेनेटरी मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ एंड नेचर की स्टडी करेगा। Aditya L1 प्रोजेक्ट को सफल बनाने में न सिर्फ इसरो बल्कि भारत के कई इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट्स का कंट्रीब्यूशन है, जिनमें Indian Institute of Astrophysics Bangalore, Inter University Centre for Astronomy and Astrophysics Pune, Indian Institute of Science Education and Research Kolkata के साथ साथ इसरो की कई इंपॉर्टेंट रिसर्च इंस्टीट्यूट्स के सहयोग से इस प्रोजेक्ट पे वर्क किया जा रहा है। Aditya l1 mission को सक्सेसफुली लॉन्च करना आसान नहीं है, इसमें कई सारे चैलेंजेस हैं। सूर्य से संबंधित मिशंस के लिए सबसे बड़ी चुनौती पृथ्वी से सूर्य की दूरी है, जो कि लगभग 150 मिलियन किलोमीटर है। इसके अतिरिक्त solar atmosphere में extremely high temperatures and solar radiation भी महत्वपूर्ण चुनौतियां हैं। हालांकि Aditya l1 सूर्य से बहुत दूर स्थित होगा और यह संभावना नहीं है कि किसी भी इक्विपमेंट को हीट से कोई नुकसान पहुंचे। इसरो के पहले के मिशंस में पेलोड स्पेस में स्टेबल रहते थे, किंतु इस मिशन में कुछ इक्विपमेंट स्पेस में मूविंग पोजीशन में होंगे, जिससे कि उनके टकराने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। इस वजह से यह भी बड़ी चुनौती है।
इस मिशन के लिए कई इक्विपमेंट का निर्माण देश में पहली बार किया जा रहा है, जो भारत के वैज्ञानिकों, इंजीनियर्स और अंतरिक्ष समुदायों के लिए एक अवसर के रूप में चुनौती पेश कर रहा है। ऐसा ही एक घटक हाईली पॉलिश्ड मिरर है, जो अंतरिक्ष आधारित दूरबीन पर लगाया जाना है। आइए जानते हैं previous सोलार मिशंस के बारे में। अभी तक ऑलमोस्ट 20 से ज़्यादा सोलर मिशंस विभिन्न देश की स्पेस एजेंसीज ने लॉन्च किए हैं। सबसे फर्स्ट solar mission Pioneer 5 था, जो कि 1960 में नासा ने लॉन्च किया था। इसके ठीक बाद 1959 से 1968 तक पायनियर सीरीज़ के काफ़ी सारे मिशंस लॉन्च किए गए। Pioneer six A, Pioneer seven B, Pioneer eight C and so on. ये सभी मिशंस नासा ने लॉन्च किए थे। 1970 में हीलियोस मिशन लॉन्च हुआ था, जो कि यूएसए एंड जर्मनी के कोलैबोरेशन से लॉन्च हुआ था। इस मिशन ने काफ़ी सारे न्यू डेटा प्रोवाइड करवाए solar wind and solar corona के बारे में। 1973 में नासा ने स्काईलैब मिशन लॉन्च किया था। 1991 में जापान ने योको सैटेलाइट लॉन्च किया एंड 1995 में सोहो यानी सोलर एंड हीलियोस्फेरिक ऑब्जर्वेटरी ये mission NASA and European Space Agency ने लॉन्च किया था। 2006 में स्टीरियो मिशन नासा ने लॉन्च किया था एंड 2018 में नासा ने Parker solar probe mission launch किया था। आइए जानते हैं कुछ फ्यूचर सोलार मिशंस। 2023 में इसरो का Aditya L1 mission proposed है एंड नासा का MUSE mission and Helioswarm mission proposed है। अभी हमने Aditya l1 mission के बारे में जाना है। अब हम सन के फॉर्मेशन को समझेंगे। सूर्य हमारी पृथ्वी का सबसे करीबी सितारा है। हमारी पृथ्वी पर जीवन होने का सबसे बड़ा कारण सूर्य ही है। यह solar system के केंद्र में रहता है और सूर्य के चारों ओर हमारी पृथ्वी के साथ-साथ अन्य ग्रह भी चक्कर लगाते हैं। यह हमारे solar system का ऊर्जा स्रोत है। इसकी ग्रेविटी solar system के हर एक ग्रह को बांधे रखने में मदद करती है। हमारे solar system में कुछ सेकंड के लिए सूर्य न रहे तो सारे ग्रह, पृथ्वी, हम और आप सब विनाश हो जाएगा। सूर्य की वजह से ही पृथ्वी और अन्य ग्रह का जन्म हुआ और हम और आपका जीवन संभव हुआ। आइए जानते हैं सूर्य के बारे में कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स के बारे में। सूर्य का जन्म 4.5 बिलियन साल पहले हुआ था। यह हाइड्रोजन और हीलियम गैस से बना है। सूर्य में रोशनी और हीट का सबसे बड़ा कारण इसमें उत्पन्न होने वाली न्यूक्लियर फ्यूजन की प्रोसेस है। पृथ्वी से सूर्य की दूरी 150 मिलियन किलोमीटर है। सूर्य से पृथ्वी तक सूर्य की लाइट आने में 8 मिनट 20 सेकंड का समय लगता है। सूर्य का डायमीटर 1.4 मिलियन किलोमीटर है। यह एक मीडियम साइज का स्टार है। इसकी सतह का तापमान यानी सरफेस टेम्परेचर 5500 डिग्री सेल्सियस है। यह खुद पृथ्वी जैसा घूमता है, मतलब सूर्य में एक दिन होने में पृथ्वी के 27 दिन का समय लगता है।
सूर्य का सबसे नज़दीकी तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। असल में Proxima Centauri, Alpha Centauri A और अल्फा सेंचुरी बी ये तीन तारों का समूह है, जिसे ट्रिपल स्टार सिस्टम कहा जाता है। सूर्य का जन्म आज से लगभग 4.6 अरब साल पहले धूल और गैस के एक विशाल बादल, जिसे नेब्यूला कहा जाता है, उसमें से हुआ था। ग्रेविटेशन फोर्स के चलते बादल का मास सिकुड़कर एक जगह जमा होने लगा और साथ ही बहुत तेज गति से घूमने लगा। इसका ज़्यादातर मास जहाँ जमा हुआ वहाँ सूर्य का जन्म हुआ और बाकी बचे भाग से बने हमारे प्लैनेट्स, जिसमें एक हमारी प्यारी पृथ्वी भी थी। बहुत ज़्यादा मास और तेज गति की वजह से इतना तापमान और दबाव उत्पन्न हुआ कि बन रहे उस गैस के गोले में न्यूक्लियर फ्यूज़न की प्रोसेस होने लगी। इस प्रक्रिया में हाइड्रोजन एटम मिलकर हीलियम एटम की रचना करते हैं, जिससे आश्चर्यजनक मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है और इससे हीट और लाइट निकलने लगी और चारों ओर फैल गई और इसी तरह सूर्य का जन्म हुआ। सूर्य का जन्म होने के बाद भी सूर्य का आकार बड़ा हो रहा है और आगे भी बड़ा होता रहेगा। अभी का सूर्य उसके मेन सीक्वेंस स्टार में है, जहां उसने अपना आधा जीवन बिता दिया है, लेकिन यह अभी भी छः अरब साल जिएगा। सूर्य के अंदर का हाइड्रोजन जब हीलियम में बदलता है तब उसे ऊर्जा मिलती है, लेकिन जब हाइड्रोजन खत्म हो जाएगा तब यह हीलियम से अपनी ऊर्जा उत्पन्न करेगा। हीलियम हाइड्रोजन की तुलना में भारी तत्व होने से इसका कोर अंदर की ओर सिकुड़ता जाएगा और बाहर का स्तर अंतरिक्ष में फैलने लगेगा। उस समय सूर्य लाल रंग का विशाल गोला बन जाएगा, जिसे रेड जायंट स्टार कहते हैं। तब यह पहले बुध ग्रह, फिर शुक्र ग्रह और आखिर में हमारी पृथ्वी को निगल जाएगा। रेड जायंट स्टार के बाद इसका बाहरी स्तर अंतरिक्ष में विलीन हो जाएगा और पीछे छूट जाएगा सिर्फ सफ़ेद कोर, जो बहुत तेज गति से घूमता है। तारे की इस अवस्था को वाइट ड्वार्फ स्टार कहते हैं। यह धीरे-धीरे अपनी ऊर्जा खोता रहेगा और आखिर में ब्लैक ड्वार्फ स्टार में बदल जाएगा, जो ब्रह्मांड में अरबों नहीं बल्कि खरबों वर्षों तक जीते हैं। इसी तरह सूर्य का अंत हो जाएगा। ब्रह्मांड के लगभग हर तारे एक ही तरह की वस्तु से मिलकर बने होते हैं, जिसमें हमारा यह तारा भी शामिल है। सूर्य गैस से मिलकर बना एक गोला है, जिसमें 72% हाइड्रोजन और 26% हीलियम गैस है, लेकिन इसके साथ दूसरे कुछ तत्व भी शामिल हैं, जैसे कि नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और आयरन। सूर्य के स्ट्रक्चर को हम इस तरह से समझ सकते हैं। पहला, इसका Interior structure एंड दूसरा solar atmosphere. सूर्य के core से सरफेस तक का पार्ट Interior structure कहा जाता है। इसमें core, radiative zone and convective zone शामिल है।
नेक्स्ट आता है solar atmosphere. सरफेस से ऊपर का पार्ट solar atmosphere होता है। इसमें आता है Photosphere, Chromosphere एंड Corona. सूर्य के सबसे सेंटर पार्ट को core कहा जाता है। यह एक लाख चालीस हज़ार से एक लाख सत्तर हज़ार किलोमीटर तक फैला हुआ है। ये सूर्य का सबसे गर्म क्षेत्र माना जाता है। इसका टेम्परेचर 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस है, जिससे यहाँ पर सभी मैटर प्लाज्मा स्टेट में होता है। प्लाज्मा मैटर का फोर्थ स्टेट होता है और इसकी डेंसिटी 150 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। इसमें न्यूक्लियर फ्यूज़न होता है, मतलब यहाँ पर एक हाइड्रोजन एटम दूसरे हाइड्रोजन एटम के साथ मिलकर हीलियम बनाता है और बहुत सारी एनर्जी रिलीज होती है। न्यूक्लियर फ्यूज़न की वजह से यहाँ पर फोटॉन का जन्म होता है। फोटॉन एक तरह की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है जिसमें इंफ्रारेड, विजिबल और अल्ट्रावायलेट लाइट मौजूद है। इस लेयर में फोटॉन बहुत शक्तिशाली होता है। नेक्स्ट है Radiative Zone. ये लेयर core और Convective Zone के बीच में आती है। इस लेयर को Radiative Zone इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इस लेयर में रेडिएटिव डिफ्यूज़न की प्रोसेस होती है और एनर्जी एक लेयर से दूसरी लेयर में ट्रांसफ़र होती है, जो फोटॉन द्वारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के रूप में ट्रेवल करती है और फोटॉन्स एनर्जी को ट्रांसफ़र करते हैं। इस लेयर में डेंसिटी रिड्यूस हो जाती है और 20 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब से 0.2 ग्राम सेंटीमीटर क्यूब तक रहती है। ये सूर्य की सबसे मोटी लेयर होती है। सूर्य के core में बना हुआ फोटॉन को इस लेयर को पार करने में एक लाख सत्तर हज़ार साल तक लग जाते हैं। नेक्स्ट है कन्वेक्शन जोन या Convective Zone. सूर्य के इंटीरियर की सबसे outer most layer convection zone कहलाती है। इस जोन में कन्वेक्शन मोड के थ्रू एनर्जी ट्रांसफ़र होती है। इसके बेस पर टेम्परेचर लगभग 2 मिलियन डिग्री सेल्सियस होता है। इस लेयर में हैवी आयंस जैसे कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कैल्शियम और आयरन है, जो इस लेयर को ओपैक बनाते हैं, जिससे कि इस लेयर से रेडिएशन काफ़ी डिफ़िकल्टी से पास होती है। अब हम जानेंगे solar atmosphere के बारे में। इसमें सबसे फर्स्ट लेयर जो है वो होती है Photosphere. यह सूर्य का वह भाग है जो हमें दिखाई देता है, इसीलिए इसे ल्यूमिनस एनवलप या विजिबल लेयर ऑफ सन कहते हैं। इसका टेम्परेचर 6000 डिग्री सेल्सियस होता है, जो कि core के टेम्परेचर के कंपैरिजन में काफ़ी कम टेम्परेचर है, इसीलिए इसे सूर्य का सबसे ठंडा हिस्सा कहा जाता है। sunspots की घटना Photosphere में ही होती है।
sunspots सूर्य की सरफेस यानी Photosphere पर कुछ काले धब्बे दिखाई देते हैं, जिन्हें sunspots कहा जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सूर्य की सरफेस पर इंटेंस मैग्नेटिक फील्ड के कारण यह क्षेत्र आसपास की तुलना में गहरा और ठंडा हो जाता है, जिनका टेम्परेचर 1500 डिग्री सेल्सियस होता है। sunspots का जीवन काल आमतौर पर कम होता है। इसमें कुछ दिनों से लेकर कुछ महीनों तक का उतार चढ़ाव होता है। अम्ब्रा sunspots का सेंटर होता है और पेनम्ब्रा sunspots के आसपास के हल्के क्षेत्र को कहा जाता है। sunspots की अनुपस्थिति पृथ्वी के क्लाइमेट को अफेक्ट कर सकती है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि sunspots के एब्सेंस में सूर्य एक परसेंट ठंडा हो जाता है। आइए जानते हैं Chromosphere के बारे में। यह solar atmosphere का दूसरा लेयर है जो Photosphere के ऊपर होता है। यह रेड कलर की रिंग की तरह दिखाई देता है। इस लेयर का टेम्परेचर 6000 डिग्री सेल्सियस से 20000 डिग्री सेल्सियस तक होता है। इस लेयर को सोलर एक्लिप्स के समय देखा जाता है। आइए जानते हैं Solar flares के बारे में। सूर्य की सरफेस पर होने वाले ये विस्फोट हैं जो कि न्यूक्लियर फ्यूजन के कारण होते हैं। इनके कारण अत्यधिक मात्रा में एनर्जी रिलीज होती है और यह आग की लपटों के समान दिखाई देते हैं। इन्हीं को Solar flares कहते हैं। कई बार Solar flares पृथ्वी तक पहुंच जाते हैं। ये पृथ्वी के ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण पृथ्वी से अट्रैक्ट होते हैं, परंतु ये पृथ्वी के अंदर नहीं आ पाते क्योंकि पृथ्वी का एटमॉस्फेयर इसे अंदर आने नहीं देता है, पर पृथ्वी के एटमॉस्फेयर से फ्रिक्शन होता है और एक रोशनी दिखाई पड़ती है। इसी रोशनी को अरोरा कहा जाता है। अगर ये रोशनी पृथ्वी के नॉर्थ पोल में दिखाई देती है तो इसे अरोरा बोरियालिस, और यदि अगर यह रोशनी पृथ्वी के साउथ पोल में दिखाई देती है तो इसे अरोरा ऑस्ट्रेलिस कहा जाता है। आइए जानते हैं सोलर Corona के बारे में। ये लेयर सूर्य के एटमॉस्फेयर की सबसे आउटर मोस्ट लेयर है और यह Chromosphere के ऊपर स्थित है। टोटल सोलर एक्लिप्स के टाइम पर इसे देखा जा सकता है। यह सफ़ेद चमकदार लेयर होती है। Corona का टेम्परेचर दो मिलियन डिग्री सेल्सियस होता है। Coronal mass ejection, solar wind, solar flares, यह सभी घटनाएं Corona से संबंधित है। आइए जानते हैं Solar Wind के बारे में। सूर्य की Corona लेयर बहुत गर्म होने के कारण इसमें मौजूद प्लाज्मा एक साथ हो जाता है और सूर्य की ग्रेविटी इसे रोक नहीं पाती है और ये सूर्य से निकल जाता है। सूर्य से निकल जाने के बाद ये 400 किलोमीटर प्रति सेकंड की स्पीड से स्पेस में ट्रेवल करता है। इसमें चार्ज पार्टिकल्स होने के कारण इसमें से रोशनी निकलती है जो कि बहुत खतरनाक होती है, परंतु अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड पृथ्वी की इस Solar Wind से हमारी रक्षा करता है। Thank you friends, if you like please do subscribe my channel to watch such informative and useful videos. Thank you.